छात्रों, आज हम ऊर्जा के विभिन्न स्रोत के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आप सभी को मालूम है, ऊर्जा के विभिन्न स्रोत हैं। जैसे अपने पिछले चैप्टर में, अपने पिछले लेक्चर में बताया था कि नवीनीकरण और अनवीनीकरणीय स्रोत। आज हम जैसे उनको एक पारंपरिक ऊर्जा स्रोत और अपारंपरिक ऊर्जा स्रोत से संबंध करके बताते हैं। जैसे कि मनुष्य की विभिन्न मांग की पूर्ति ऊर्जा के विभिन्न स्रोत ही करते हैं। ये स्रोत पारंपरिक और अपारंपरिक ऊर्जा दोनों के हो सकते हैं। यह देखा गया है कि मनुष्य के छोटे बड़े कामों के लिए, जैसे खाना बनाने के लिए, सिंचाई करने के लिए, पानी पीने के पानी की आपूर्ति, घरों में प्रकाश व्यवस्था, चीज़ें गर्म करना, ग्रामीण तथा शहरी क्षेत्र समाज की ज़रूरतों को पूरा करना, कुशल अकुशल दोनों प्रकार के लोगों के लिए स्वरोजगार के अवसरों को बढ़ाने आदि के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ऊर्जा की इस आवश्यकता की पूर्ति के काम में आने वाले विभिन्न स्रोतों को हम आज विस्तृत रूप में पढ़ेंगे। पहले हम पारंपरिक ऊर्जा स्रोत के बारे में बात करते हैं। आजकल पारंपरिक ऊर्जा स्रोत के रूप में कोयला, प्राकृतिक गैस, पानी की शक्ति तथा परमाणु ऊर्जा साधन मुख्य हैं। जैसे कि पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो दोबारा से पैदा नहीं किया जा सकते, अनवीनीकरण जो नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज कहलाते हैं, उनको हम पारंपरिक ऊर्जा स्रोत के रूप में देखते हैं। जैसे पहले कोयला है। कोयला शब्द ठोस ईंधन के विभिन्न रूपों को दर्शाता है। ठोस ईंधन के बारे में आपने सॉलिड फ्यूल जो है, वास्तव में कोयले की उत्पत्ति ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में वनस्पति पदार्थों जो कि जमीन में हजारों सालों से दबे हुए हैं की सड़ाव की क्रिया से हुई है। इन वर्षों में कई प्रकार की भौतिक व रासायनिक क्रियाएं होती हैं जिनके फलस्वरूप हमें उच्च ताप देने वाला ईंधन प्राप्त होता है। कोयला एक उच्च कोटि का व्यावसायिक ऊर्जा स्रोत है जो कि हमें विभिन्न रूपों से प्राप्त हो सकता है। कोयले के मुख्यतः चार रूप हैं जो निम्नलिखित हैं। पहला पीट, दूसरा बिटुमिनस, तीसरा लिग्नाइट और चौथा एंथ्रासाइट। इन चारों की आंतरिक संरचना आपको एक टेबल बनाकर दर्शाई गई है। जैसे पीट है, उनमें उनके सूखे वजन, उसमें क्या-क्या होते हैं, कार्बन कितना होता है, हाइड्रोजन कितना प्रतिशत और ऑक्सीजन कितनी प्रतिशत। जैसे पीट कोयले के रूप में सत्तावन पॉइंट बीस प्रतिशत कार्बन होता है, छः प्रतिशत हाइड्रोजन होती है और पैंतीस प्रतिशत ऑक्सीजन होती है। लिग्नाइट पर रूप में कोयले के जो लिग्नाइट का रूप होता है उसमें अड़सठ प्रतिशत कार्बन होता है, पाँच प्रतिशत हाइड्रोजन और तेईस प्रतिशत ऑक्सीजन होती है। बिटुमिनस में बयासी पॉइंट तीस प्रतिशत कार्बन होता है और पाँच पॉइंट पचास प्रतिशत हाइड्रोजन और नौ पॉइंट बीस प्रतिशत ऑक्सीजन होती है। इसी प्रकार एंथ्रासाइट जो कोयले का रूप है उसमें चौरानवे पॉइंट साठ प्रतिशत कार्बन, तीन पॉइंट तीस प्रतिशत हाइड्रोजन और एक पॉइंट तीस प्रतिशत ऑक्सीजन होता है। कोयला हमारे जीवन में प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप में अत्यंत उपयोगी है। यह मुख्यतः निम्न कार्यों में उपयोग में लिया जाता है।
औद्योगिक क्षेत्र में, यातायात क्षेत्र में और घरेलू क्षेत्र में। औद्योगिक क्षेत्र में कोयला सीधे ही ऊष्मा उत्पादन में सहयोगी तथा विद्युत उत्पादन में भी कोयले का योगदान सराहनीय है। कोयला आधारित विद्युत उत्पादन संयंत्र काफ़ी पुराना, प्रचलित एवं सरल साधन है। वर्तमान में हमारे देश में कुल विद्युत उत्पादन उनहत्तर हज़ार बयासी मेगावाट है, जबकि लगभग उनहत्तर पॉइंट चौंसठ प्रतिशत विद्युत उत्पादन कोयले पर ही आधारित है। सत्र कोयले से विद्युत उत्पादन लगभग जो पिचासी, छियासी, सतासी में अड़सठ पॉइंट बावन प्रतिशत था और इक्यानवे बानवे में उनहत्तर पॉइंट चौंसठ प्रतिशत हो गया। सत्र इक्यानवे बानवे में भारतवर्ष में कोयले का उत्पादन लगभग दो सौ उनतीस पॉइंट छब्बीस मिलियन टन था। सारे विश्व में कोयला भंडारण लगभग पाँच गुणा छः के दस की घात छः मिलियन टन है। इसकी लगभग नब्बे प्रतिशत उपलब्धता तीन प्रमुख देशों में ही है, अमेरिका, रूस और चीन। यह सत्य कि कोयले का भंडार सीमित है तथा वर्तमान खपत दर को मध्य रखते हुए माना जावे तो सौ सालों में यह स्रोत पूर्णतया खत्म हो जाएगा। वर्तमान में प्रतिवर्ष कोयला उत्पादन तथा खपत दर लगभग कुल भंडार का तीन प्रतिशत है, परंतु औद्योगिकरण और जनसंख्या वृद्धि से यह दर निरंतर बढ़ रही है। यह संभावना है कि निकट भविष्य में यह दर पाँच पर चार प्रतिशत हो जाएगी। धन्यवाद।